आजकल आप लोग देख रहे होंगे हमारे देश की राजनीति में बुलडोजर शब्द काफ़ी चर्चा में बना हुआ है और आप देखिए कि देश भर में ये शब्द काफ़ी सुर्खियां बटोर रहा है। आप देखेंगे उत्तर प्रदेश से शुरू हुआ था। आपने देखा होगा कि योगी आदित्यनाथ साहब जो पहली बार मुख्यमंत्री बने जब उत्तर प्रदेश के, तो इनके द्वारा जो अवैध निर्माण किए गए थे लोगों के द्वारा, उन्हें गिराने के लिए बुलडोजर का उपयोग किया गया था, जिसे आमतौर पर आप लोग jcb भी कह देते हैं। फिर आप देखिए जब दूसरी बार आपके उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव हुए तो उसमें विपक्ष ने इसे मुद्दा बनाया, लेकिन आप देखिए कि योगी आदित्यनाथ ने और चालाकी से उसे अपना वोट बैंक में बदलने के लिए उस मुद्दे को भुना लिया। और आप देखिए कि आप देखेंगे अगर कोई उन्हें योगी आदित्यनाथ साहब को bulldozer baba कहता है तो वो बड़े खुश होते हैं। आप देखिए उन्हें गिफ्ट दी जा रही है। इस तरह से आपने देखा होगा। और आप देखेंगे कि यहाँ उत्तर प्रदेश में bulldozer baba की टी स्टॉल और गौशाला लस्सी भंडार, इस तरह की कई आप देखिए दुकानें भी खोली जा चुकी हैं। आप समझ रहे हैं। और आप देखेंगे कि काफ़ी लोगों में ये आप टैटू देखा होगा आप लोगों ने, इस तरह का बनवाया हुआ bulldozer baba. ये चुनाव के समय की ही बात है, देखिए उत्तर प्रदेश से ही शुरू हुई। तो आज हम लोग इसके इतिहास के बारे में एक सामान्य जानकारी देखने की कोशिश करेंगे कि आखिर बुलडोजर का आविष्कार कहाँ हुआ है, क्या हकीकत में इसका नाम बुलडोजर ही है? आम भाषा में कई लोग इसे jcb कहते हैं, तो क्या jcb इसका नाम है, उस पर भी हम लोग बात करेंगे, ठीक है। और उत्तर प्रदेश के बारे में बात करें तो वैसे भी आप जानते हैं कि राजनीति की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है उत्तर प्रदेश। यहाँ विधानसभा में आपको 403 सीटें देखने को मिलेगी, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में 80 सीटें हैं। तो आप समझ सकते हैं कि ऐसा माना जाता है कि उत्तर प्रदेश से ही होकर आप देखते हैं कि जो दिल्ली की गद्दी है ना, उसका रास्ता होकर जाता है। और अधिकतर प्रधानमंत्री आप देखिए उत्तर प्रदेश से ही निकल के आए हुए हैं। अभी वर्तमान में जो प्रधानमंत्री मोदी साहब हैं, ये आप देखते हैं इनका जो लोकसभा क्षेत्र है, संसदीय क्षेत्र है, वो बनारस से चुनकर आते हैं। कहाँ से? बनारस से चुनकर आते हैं। तो आप देखेंगे कि बुलडोजर का आविष्कार 18 दिसंबर 1923 में अमेरिका के पेंसिल्वेनिया के दो किसानों, जिनका नाम जिम कमिंग्स और जे अर्ल मैकलियोड द्वारा किया गया था। तो आप देखेंगे शुरुआत में किसानों ने अपने उपयोग के लिए इसका आविष्कार किया था। साल 1925 में अटैचमेंट फॉर ट्रैक्टर्स नाम से इसे पेटेंट करा लिया गया था। पेटेंट का मतलब होता है कि उसका अधिकार हो गया है, उसने उसकी खोज की हुई है। बुलडोजर की सबसे बड़ी खासियत थी कि इसका इंजन बहुत शक्तिशाली है और इस कारण यह बड़ी से बड़ी चीज़ों से आसानी से धक्का या तोड़ा जा सकता है इसकी मदद से।
समय के साथ इसमें कई तरह के बदलाव भी किए गए। 1980 में से पहले बुलडोजर का इस्तेमाल केवल ट्रैक्टर के साथ किया जाता था और इसके इसकी मदद से ज़्यादा से ज़्यादा खेती की ज़मीन को कम समय में जोत दिया जाता और था, और लेकिन बाद में इस ट्रैक्टर इसे ट्रैक्टर से अलग करके एक मशीन ही बना दिया गया। बाद में बुलडोजर के चक्कर यानी कि टायर बदल टायर में बदलाव करके इसमें रबड़ लगा दी गई और यह खराब या ऊबड़ खाबड़ रास्तों पर भी आसानी से चल सकता था। और बदलते समय के साथ बुलडोजर में कई बदलाव किए गए और आज के समय में आप देखेंगे इसके मायने बहुत बदल गए हैं। इसके साथ ही अब इसे राजनीति से भी जोड़ दिया गया है। एक बात और आप लोगों ने देखी होगी, साइकिल आप लोगों ने देखी होगी, फिर किसी के दिमाग में आया होगा कि इसमें अगर मशीन लगा दी जाए तो ये मोटरसाइकिल भी बन सकती है। तो आप देखिए इसके साथ भी वैसा ही हुआ। और उस समय बुलडोजर का प्रयोग जमीन को समतल करने में किया जाता था। इसके अलावा खानों से कोयला निकालने और गाड़ी को लोड करने, भारी सामान उठाने और पुराने मकानों को तोड़ने में यह प्रयोग किया जाता था। मगर वर्तमान समय में सरकार बुलडोजर का प्रयोग अवैध निर्माण को तोड़ने में कर रही है। उत्तर प्रदेश के बाद आप देखिए बिहार पहुँच चुका है, दिल्ली पहुँच चुका है, मध्य प्रदेश पहुँच चुका है। तमाम राज्यों में आप लोग देख रहे होंगे कि बुलडोजर काफ़ी चर्चा में बना हुआ है। और आप देखते हैं कि योगी आदित्यनाथ कहते हैं, गुंडों को एक तरह से चेतावनी देते रहते हैं, या तो आप सही रास्ते अपना लीजिए वरना बुलडोजर भेज देंगे। बुलडोज शब्द का अगर हम लोग बात करें, बुलडोज शब्द का इस्तेमाल 1870 में अमेरिका में धमकी के तौर पर किया गया था। आप लोग किसी को धमकी दे रहे हैं। 1876 के राष्ट्रपति चुनाव में भी बुलडोजर शब्द का उपयोग होता है या शब्द गूंजा था। उसके बाद से ही बुलडोजर शब्द ताकत का इस्तेमाल करने वाला बन गया। इसी बुलडोजर की मदद से पहले विश्व युद्ध में हथियारों से लैस और बख्तरबंद बुलडोजर बनाए गए थे। रास्ते की रुकावट को हटाते, हटाते हुए जगह समतल करने की इसकी खासियत के चलते ही इसका एक दो नहीं बल्कि बहुत सारे कामों में इस्तेमाल होने लगा। फिर आप देखेंगे कि बताया जाता है कि द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भी बुलडोजर्स का इस्तेमाल किया गया था लड़ाई के मैदान में। और आप सभी जानते हैं कि उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक आपका द्वितीय विश्व युद्ध चला था। इंजीनियरिंग का सहारा लेकर बुलडोजर को सैन्य उपयोग के लिए सक्षम बनाया गया। आपको बता दें कि जब अप्रैल 1945 में जर्मनी की फौजों ने पूरी तरह से मित्र राष्ट्रों की सेना के सामने समर्पण कर दिया, तो उसके बाद ब्रिटिश सेना की 11 आर्मर डिवीजन ने बुलडोजर का इस्तेमाल कर जर्मनी के वेल्सन कंसंट्रेशन कैंप्स को ध्वस्त मिटाने ध्वस्त किया इसे। और इस दौरान ब्रिटिश सैनिकों को विल्सन वेल्सन कंसंट्रेशन कैंप में साठ हजार लोग कैद मिले थे, जिसमें अधिकतर बीमार थे और ब्रिटिश सैनिकों के अभियान के बाद उन्हें कैंप से बाहर निकाला जा सका था स्थिति।
और आप सभी जानते हैं कि इसे लोग आमतौर पर jcb कहते हैं। क्या कहते हैं? jcb कहते हैं। लेकिन याद रखिए jcb इसे जो कंपनी बनाती है ना उसका नाम है jcb, ठीक है। और jcb वो कंपनी है जो ये मशीन बनाती है। इसे मशीन को सही नाम क्या है? बैकहो लोडर के नाम से जानते हैं। बैकहो लोडर के नाम से आप लोग इस मशीन को जानते हैं। इसका असली नाम यही है। जेसी कंपनी की नींव 1945 में रखी गई थी और कंपनी ने जो पहला बैकहो लोडर बनाया था वो उन्नीस सौ तिरपन में बनाया गया था। वो नीले और लाल रंग का था। इसके बाद इसे अपग्रेड करते हुए साल उन्नीस सौ चौंसठ में एक बैकहो लोडर बनाया गया जो पीले रंग का था और आज के समय में आप देखिए कि पीले रंग का ही होता है। jcb एक्सावेटर्स लिमिटेड एक ब्रिटिश कंपनी है। कहाँ की? ब्रिटिश कंपनी है, जिसका मुख्यालय रो रेस, रोसेस्टर स्टाफोर्डशायर में इसका मुख्यालय आपको देखने को मिलेगा। और ये, ये कंपनी भारी उपकरण बनाने के लिए जानी जाती है। इस कंपनी के मालिक और फाउंडर ब्रिटिश अरबपति जोसेफ साय-, सायरिल बमफोर्ड इसके मालिक थे। और जोसेफ की मौत आप देखेंगे 2001 में हो गई थी। उन्हीं के नाम पर कंपनी का नाम jcb रख दिया गया। शॉर्ट में इनका जोसेफ सायरिल, सायरिल बमफोर्ड का शॉर्ट नाम क्या होगा? jcb। और इसी कंपनी का नाम भी इन्हीं के नाम पर रखा गया है। तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग जरूर अपने पास रखिएगा।